साथियों, हमारे बीच आज आदरणीय श्री jai bhagwan aggarwal ji हमारे साथ मौजूद हैं। आज इनका साथियों, सबसे पहले मैं इनको जन्मदिन की शुभकामनाएँ और बधाइयाँ देना चाहता हूँ। 4 अप्रैल 2020 का दिन है आज और बाबूजी का आज 68 साल जीवन का कार्यकाल जनता की सेवा में आज इन्होंने समर्पित किए हैं और उनहत्तरवां साल में की शुरुआत हुई है। 4 अप्रैल उन्नीस सौ बावन का बाबूजी का जन्म दिवस का दिन है। और साथियों, मैं आज आपके सामने जन्मदिन पर मुबारक के साथ साथ इनसे ये चाहूँगा कि आज ये संदेश दें, मोदी जी की आवाज़ जनता तक, करोड़ों जनता तक पहुँचाने के लिए मैं आज इनका संदेश देने के लिए उपस्थित हूँ इनके सामने। आदरणीय श्री jai bhagwan aggarwal ji, पाँच मार्च को, 5 अप्रैल को आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपील करी है, उसके बारे में आपका संदेश लेना चाहेंगे बाबू जी।
भारतवर्ष के माननीय प्रधानमंत्री का एक ऐसा व्यक्तित्व है जिन्होंने सारी दुनिया में अपनी छाप छोड़ी है और दुनिया ने लोहा मान लिया है कि आज कोरोना की महामारी से सारी दुनिया पीड़ित है, मगर इसकी रोकथाम के लिए माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो अपील की है वो इतनी मार्मिक अपील, अ, साबित हुई है। सरकार को कोई आदेश नहीं देना पड़ा, उन्होंने इस अपील को ही भारत की जनता ने स्वीकार करके उसको पूरी तरह अमल किया है। जिसलिए मैं ये कहूँगा कि उनका देश के राष्ट्र के प्रति समर्पण को देखते हुए इसको, अ, इस कोरोना नामक महामारी से हम भारतवर्ष को बचाने में पूरी तरह से कामयाब होंगे। और आदरणीय मोदी जी ने कहा है कि 5 अप्रैल को शाम को 9 बजे नौ नौ दिए जलाने हैं या मोमबत्ती जलानी है या कोई भी लाइट करनी है, मगर अपने घरों की लाइट और सड़कों की सारी लाइट बंद करके, वो इस प्रकार का संदेश साबित होगा। अब वास्तव में हम अंधकार से मुक्त करके भारत को प्रकाश की ओर ले जाना चाहते हैं। इस शुभ अवसर पर मैं ये कहूँगा कि मोमबत्ती और कोई भी इंग्लिश लाइट जलाने के बजाय सरसों के तेल के दिए जलाएँ तो बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा, क्योंकि वातावरण में जो दुर्गंध है कोरोना की, उससे भी मुक्ति मिलेगी और वातावरण पूरी तरह से कोरोना के कीटाणुओं से मुक्त होगा। मुझे आशा ही नहीं, पूरा विश्वास है माननीय नरेंद्र मोदी जी की इस अपील को सब स्वीकार करके और 5 तारीख को उन्होंने पूरा अमल किया है, इसको प्रमाणित करके दिखाएँगे रात्रि 9 बजे।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे बीच जय भगवान जी ने मोदी जी का संदेश बड़ी सरल, सरलता से और समझाया है हमारे को और बताया भी है। और मैं साथियों आपसे ये भी प्रार्थना करूँगा कि प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने तरीके से फ़ोन करके, अपने बातों से संपर्क करके या मिल किसी से घर में जैसे मिले या सोशल मीडिया के माध्यम तक लोगों तक ये संदेश को प्रचारित करें, ताकि राष्ट्रहित की ये भावना और ये जो राष्ट्रहित का दिया है, ये हर मन में, हर आत्मा में चले और हमारा देश एक महामारी से जिस तरीके से लड़ा है, मोदी जी के दिशा निर्देशों के द्वारा वो एक कामयाब हो और इस देश की जनता विश्व के अंदर उदाहरण बने और मोदी जी का ये संदेश हर घर में एक दिए के रूप में जलना चाहिए। ये सरलता से आज हमारे बीच में जय भगवान जी ने समझाया है और मैं इनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और पुनः इनको धन्य आज बधाई देता हूँ उनके जन्म दिवस की। अड़सठ साल के आज ये पूरे बाबू जी का जन्मदिन और उनहत्तरवा जन्मदिवस है और इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं साथियों कुछ और भी इस बात में बताना चाहूंगा कि पिछले 10-12 दिन से लगातार हमारे जय भगवान जी गरीबों की सेवा के लिए सुबह फल, दूध, सब्जी, ब्रेड, छाछ, दूध, चीनी की पत्ती, चाय, ये सब का वितरण कर रहे हैं। जरूरतमंदों में 500 लोगों तक 500 लीटर दूध का ये व्यवस्था सुबह होती है और दिन में और रात में इनकी तरफ से भंडारे की व्यवस्था भी की जाती है, जिसके अंदर कई कई बार ये ड्राई खाना देते हैं, चावल, आटा, दाल, तेल, मसाले और कई बार ये लोग इनके द्वारा जो परियोजन आयोजन होता है उसके अंदर बना हुआ खाना होता है और इसमें इनका पूरा परिवार शामिल है। इनके तीन पुत्र हैं साथियों, मैं बताना चाहूंगा, और इनकी धर्मपत्नी जी का भी इसके अंदर बहुत बड़ा योगदान है और पूरा परिवार, इनकी तीसरी पीढ़ी की भी जो शुरुआत हुई है वो भी इसी तरीके से सांस्कृतिक और धार्मिक धार्मिक कार्यक्रम में जुड़े हुए हैं और पूरा परिवार सुबह साढ़े पांच बजे से लेकर रात के दस बजे तक सोशल मीडिया में हम इसको कवर करते हैं और लोगों तक ये आवाज पहुंचाने की कोशिश करते हैं कि ये जन प्रयास जो हमारे सामने ये अनुभूति बैठी है, इनका यह भी कहना है कि ये जो सेवा ये कर रहे हैं, ये एक दिया इन्होंने जला रखा है और माटी का हक, इस देश की मिट्टी का हक ये अदा कर रहे हैं, किसी भी बिगर किसी राजनीतिक भेदभाव और किसी भी ऐसे द्वेष के बिगर और जनता के हित में ये काम हो रहा है और देश की मिट्टी का हक अदा करने का कार्यक्रम कर रहे हैं और इसके लिए इन्होंने माध्यम चुना है आरएसएस पार्टी को और जन्म से ही पारिवारिक इनके अंदर एक लोह है आरएसएस की जो अग, आ, इनके दिल में जल रही है और इन्होंने और अपने द्वारा ये हजारों से लाखों लोगों तक ये आवाज और ये लोगों को पर आगे इसको पहुंचाया है। और साथियों मैं बताना चाहूंगा कि ये आरएसएस की मांग भी उठती रही है इस टाइम देश की इस विकट परिस्थिति के अंदर जिस तरीके से आरएसएस ने जो आंतरिक सुरक्षा के लिए एक माहौल बनाया है और जो लोगों के आरएसएस के कार्यकर्ता सुबह पांच बजे से लेकर अपने अपने स्तर पर अपने अपने क्षेत्रों में घर घर तक पहुंच के जिस तरीके से सेवा कर रहे हैं, खासतौर से वो लोग नाउम्मीद लोग, दिहाड़ी मजदूर जिनको पिछले पंद्रह दिन के अंदर बहुत ज्यादा इस गंभीरता का आर्थिक स्थिति का सामना करना पड़ा है, इन्होंने ग्लव्स बांटे हैं, इन्होंने सैनिटाइजर्स बांटे हैं, इन्होंने मास्क बांटे हैं साथियों, मैं बताना चाहूँगा, और उनको काउंसलिंग की जा रही है डेली, क्योंकि ये लोग एक अनएजुकेटेड फोर्स है। बहुत सारे लोग हैं हमारे देश में, ऐसे अस्सी परसेंट किसानों के बीच में, मजदूरों के बीच में जाके झुग्गी झुग्गी में इन्होंने और इनके परिवार ने रोज काउंसलिंग करते हैं, उनको सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में बता रहे हैं, उनको इस बीमारी से बचने के तरीके के बारे में बता रहे हैं, इसकी संक्रमितता के बारे में बता रहे हैं, इसको फैलने से रोकने के बारे में बताते हैं। तो इसके लिए मैं बहुत बहुत इनका आभार प्रकट करता हूं और देश की मिट्टी और माटी की तरफ से भी मैं इनका धन्यवाद करता हूं कि ऐसे वीर और ऐसे सपूत ये जन्म लेते रहे ताकि ये मिट्टी गौरवान्वित होती रहे और पूरे विश्व के अंदर भारत की और मोदी जी की गरिमा बनी रहे। और आरएसएस पार्टी का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। और आरएसएस की जो जितने भी कार्यकर्ता है आपके सामने एक अनुभूति सामने है कि अड़सठ साल की उम्र में भी आज अपने जन्म दिवस के तौर पे भी या दिन पे भी आज इनका ये कार्य रुका नहीं, सामाजिक कार्य, और ये लगातार जारी रहेगा। मोदी जी के निर्देशों का, मोदी जी के आदर्शों को ये जन जन तक पहुंचाएंगे और आरएसएस की लो भी जन जन में जो कि ऑलरेडी जागृत है उसको और लोगों तक ये पहुंचाने का प्रयास करेंगे। और विरोधी और पार्टियां जो हैं, राजनीतिक पार्टियां, उनके मन में भी ये लो जलाने का प्रयास करते हैं, अपने विचार उनके सामने रखते हैं, चर्चा करते हैं उनसे और उनका मन जो है परिवर्तित करने की प्रयास करते हैं कि राष्ट्रहित की भावना में आरएसएस के साथ मिलकर हम आगे अपने कदम बढ़ाते रहेंगे। इसी के साथ मैं पुनः बाबू जी को, जय भगवान जी को उनके जन्म दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, इनके परिवार को भी शुभकामनाएं देता हूं और इनसे आग्रह भी करूंगा कि अपना ये जनहित का कार्य, ये समाज का कार्य, राष्ट्रभक्ति का कार्य, देशभक्ति का कार्य आगे भी जारी रहे ताकि दिल्ली और पूरे भारत में ये एक उदाहरण बन सके। और आरएसएस को मैं ये कहूंगा कि जिस तरह से देश का सिपाही बॉर्डर के ऊपर लड़ता है, आज आरएसएस को दिल्ली की, भारत की आंतरिक सेना के रूप में उसको एक नाम दिया जाना चाहिए। ये मेरा आदरणीय मोदी जी से आग्रह है और देश की जनता भी यही चाहती है कि आज की परिस्थिति में आरएसएस को ये एक ऐसा मतलब, क्योंकि ये निस्वार्थ काम करने वाली एक ऐसी फौज सेना है जो राष्ट्रभक्ति से प्रेरित है और राष्ट्रभक्ति का माध्यम के लिए ये लोग सुबह पांच बजे से लेके रात के बारह बजे तक अपने स्तर पर कार्यकर्ता करते हैं। हर कार्यकर्ता आरएसएस में कोई नेता नहीं है। मैंने ये देखा जितने भी लोग हैं, बड़े से बड़ा नेता एक साधारण कार्यकर्ता के तौर पर सुबह निकल जाता है और कार्य अपने जनता के बीच में करता है और जनता के हित में। इसी के साथ मैं पुनः बार बार कह रहा हूं, धन्यवाद देता हूं बाबूजी को जन्मदिन की। और आरएसएस के बारे में मैं आज एक बार जरूर नारा लगाना चाहूंगा कि मोदी जी जिंदाबाद और इनके साथ आरएसएस का वो हर कार्यकर्ता जो आज इस देश की इस विकट परिस्थिति के अंदर अपने परिवारों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ लगा हुआ है, उनका भी मैं धन्यवाद करता हूं। आरएसएस जिंदाबाद। और जय भगवान जी के लिए भी मैं एक बार नारा लगाना चाहूंगा, क्योंकि इनका प्रयास समाज के लिए और खासतौर से पांच से छह विधानसभाओं के अंदर इनका परचम बहुत ज्यादा है, लोगों से जुड़ा हुआ है। रोहिणी विधानसभा, सरस्वती विहार के लोग और रोहिणी सेक्टर छत्तीस, रोहिणी सैंतीस, बादली विधानसभा, तो रिठाला विधानसभा, और सुबह से ये कार्यक्रम चलता है। और इसके बाद मैं पुनः इनको धन्यवाद देता हूं। जय मां भारती।